आज का जो अच्छे ने हमने पड़ा है आज का मेरा जो टॉपिक है परमेशर का कार्य करने के लिए परमेशर की ओर से हमारा चुनाओ होना चाहिए परमेशर का कार्य करने के लिए परमेशर की ओर से हमारा चुनाओ होना चाहिए यहाँ पर तो हम सभी लोग परमेशोर के चुने हुए ही लोग है यहाँ पर सब जो उपस्तित है आज हम मसी के नाम से ही यहाँ पर उपस्तित है और हम सभी लोग अल्रेडी परमेशोर के चुने हुए ही लोग है लेकिन मेरा यहाँ पर जो टॉपिक है परमेश्वर का कार्य करने के लिए परमेश्वर की ओर से हमारा चुना होना यहाँ जरूरी है इसके उपर आज मैं कुछ बोलना चाहती हूँ आज हम जो भी देखने वाले उसरी प्रभु के वच्चनों में से ही देखेंगे कि प्रभु का कार्य करने के लिए प्रभु ने हम लोगों को किस प्रकार चुना है और किस प्रकार प्रभु ने बाइबल में हर एक दास को हर एक विक्ति को परमेश्वर ने चुना उनका कार् और हम देखते हैं बाइबल में कि परमेश्वर में उस हर एक दासको परमेश्वर में किस प्रकार चुना है बाइबल में जब आम बाइबल की वच्छनों में जब जाते हैं तो ऐसे बहुत सारे परमेश्वर के दास है जिने परमेश्वर ने खुद चुना है मैं सरवप्रता हम देखेंगे मुसा को मुसा को परमेश्वर ने खुद चुना है परमेश्वर को मुसा ने कुछ चुना है हमें वच्छन में देखने को मिलता है निर्गमन की मुसकर किसका अध्याचार वच्छन 10 से लेकर 17 तक वहाँ पर परमेश्वर ने कुछ मुसा को चुना वहाँ पर परमेश्वर मुसा को कहता है यहां पर मुसा का चुनाव किस प्रकार हो गए हम देखेंगे वचन में मुसा को परमेश्वर ने चुना तब मुसा क्या कहता है परमेश्वर को मुसा ने यहाँ से कहा है मेरे bye मैं बोलने में निपून नहीं नो तो पहले था और मैं जब से तू ने अपने दास से बाते करने लगा मैं तो मू और जीब का भद्धा हूँ जब परमेश्वर ने मुसा को चुना उनका कार्य करने के लिए जो कार्य मुसा को देना चाता था परमेश्वर जो इस्राइली लोगों के लिए परमेश्वर मुसा को खड़ा करना चाहता था लेकिन मुसा कहता है हापर है प्रभू मैं तो बोलने में निपुन मैं तो जीव का भद्दा हूँ मैं तो नहीं बोल सकता तो किसी और को भेज तो तब परमेश्वर को वहाँ पर फ्रोद आता है फिर भी परमेश्वर कहता है नई तुझे ही वो कार्य करना है फिर परमेश्वर ने इस प्रकार मुसा को चुना फिर उसके लिए परमेश्वर ने उसके भाई हारुन को वहाँ पर उसकी साथ खड़ा किया फिर भी परमेशर उसको खड़ा करने के बाउज भी मुसा के तरफ से ही अपना कार्य पूरा करवा के लेते हैं जब हम आगे वचन में देखते हैं परमेशर ने मुसा को चुना और मुसा को जो कार्य करना था वो कार्य सोपा और परमेशर ने मुसा को एक ऐ इतने अच्छी तरह से निभाया हर एक कार्य में वह सफलता पाते गया उस लाधी के द्वारा ही जो परमेश्वर ने उसी दिया था हर कठी नाईयों में से उसे परमेश्वर में बाहर निकाला है इस प्रकार परमेश्वर ने उसे चुना है फिर बाद में हम देखते हैं यू का बहुत प्रिय था सभी भाई लोग इसे इसके साथ बुरा बरताव करते हैं क्योंकि वह अपने पिता का प्रिय था इसलिए वह भाई लोगों ने क्या किया एक दिन उसे मार कर गड़े में फेक दिया लेकिन परमेशोर ने उसे कभी नहीं छोड़ा परमेशोर ने यूसुप को चुना अपने कारे के लिए और उसे कारे करने के लिए चुना परमेशोर ने उसे ऐसी बुद्धी दी ऐसी बुद्धी दी कारे करने के लिए कि उस बुद्धी के द्वारा वो हर एक स्वपन का अर्थ बताता था प्रियों यूसुप को इस प्रकार परमेशर ने चुना और आपने सामर से भरा कि परमेशर ने ऐसी बुद्धी ऐसी ज्ञान उसको दी कि वो हर एक स्वपन का अर्थ बताता था प्रियो इसी कारण जब वो मिस्र में जाता है तो वहाँ पर फिरोन को जो स्वपन गिरता है उस स्वपन का आर्थ भी यूसुफ वहाँ पर बताता है प्रियो तब जाकर वहाँ पर फिरोन आनंदिक होता है और उसे वहाँ पर मिस्र देश का प्रधान मंत्री उसको बनाया जाता है प्रियों इस प्रकर परमेश्वर ने उसे चुना इस कारण और परमेश्वर ने उसे सामहर्थ दी कि सपनों को समझने की जो गुत्ती परमेश्वर ने दी इसी कारण वो वहाँ पर मिस्र देश का प्रधान मंत्री बनता है प्रियों जब हम आगे जाते हैं फिर हम देखते हैं यहुश परमेश्वर ने खुद चुना अपना कार्य करने के लिए चुना और उसे यहुशु को कहा परमेश्वर ने जैसे मैं मुसा के संग रहा वैसे ही मैं तेरे संग भी रहूंगा जहां जहां तु जाएगा वहां वहां मैं तेरे संग रहूंगा इस प्रकार परमेश्वर ने यह यहुशु को भी कहा और यहुशु को परमेशर ने इस प्रकार अपने सामर से भरा कि उसे कहा कि वेवस्ता की यह पुस्तक तेरे चित्त से कभी उतरने न पाए इसी में दिन राद ध्यान दिये रहना और ऐसा ही करने से तो हर एक काम में सफलता पाएगा इस प्रकार परमेशर ने यहुशु को चुना और अपने वच्णों का सामर्थ परमेशर ने यहुशु को दिया और इसी कारण जब हम आगे वच्णों में देखते हैं यहुशु के बारे में तो वो भी हर एक काम में सफलता पाते जाता है फ्रियो फिर उसी प्रकार हम देखते हैं दाउद के बारे में जिसने गोलियात को मार गिराया था वो एक छोटा ही एक साधारन वेक्ती था भेडबकरी को चराने वाला वेक्ती था दाउद लेकिन परमेशर में उसी चुना जो गोलियात था उसका सामना कोई नहीं कर सकता था उस देश में गोलियात का सामना करने के जैसा कोई वेक्ती है ही नहीं था क्योंकि हर एक वेक्ती उस गोलियात से डरता था प्रियो लेकिन परमेशर ने वहाँ पर दाउद का दाउद को चुना और उस कार्य के लिए दाउद को खड़ा किया और परमेश्वर ने उसको ऐसे सामज से भरा कि दाउद के पास गोफन थी उस गोफन के द्वारा दाउद ने उस गोलियाद को मार निचे गिरा है प्रियो अगर हम मुई में देखते हैं दावुद और गोलियात की मुई में तो गोलियात को देखे तो हम खुद भी डर जाते हैं वैसा वो इंसान था लेकिन दावुद वो एक भेडवक्री चराने वाला एक साधारन वेक्ति था लेकिन उस वेक्टी को परमेश्वर ने चुना और उसे इस प्रकार का सामर्थ उसे दिया उस सामर्थ के द्वारा आज वो गोलियात को मार निचे गिराता है प्रियोग इस प्रकार परमेश्वर ने अपना कार्य करने के लिए उसे चुनता है प्रियोग और जब हम देखते हैं योना के बारे में योना को भी परमेश्वर नहीं चुना कारे करने के लिए योना को जब परमेश्वर कहता है कि तुझे उस बड़े शहर निन्वे शहर में जाना है तो वो क्या करता है डर के मारे वो निन्वे शहर जाना छोड़के तर्शिस चले जा लेकिन यहां पर परमेशर मैं फिर उसे लेकर आता है और उसे कहता है तुझे निन्वे ही जाना है वहां है इस योना के जीवन से हमें यहां बात पता चलती है प्रीयोcs फर्मेशर चुनता कुछ चुनता है उसका कार्य करने के लिए तो उसकी और से कार्य कुछा करवाकर ही लेता है जिस प्रकार योन मंद द्वारा पर मे वीज़ा कि उसके आता लेकिन परमेशर ने उसे छोड़ा गया नहीं छोड़ा फिर भी उसे ही परमेशर ने लेकर आया और उसका जो कार्य उसे सोपा गया था उस कार्य को परमेशर ने उसके द्वारा फूरा किया है प्रियों यह हमें वचनों में देखने को मिलता है क्योंकि जब हम वचन में इस परमेशवर जिसकी को भी अपना कार्य सोगता है, उनकी और से अपना कार्य पूरा करवा कर ही लेता है, क्यों करवा कर लेता है, क्योंकि प्रभु का वच्छन केता है, कि मैंने तुम्हें दाम देकर मोल लिया है, परमेशवर ने मुझे और आपको दाम देकर मोल लिया है, इ परमेशर ने बाइवल में उनहर एक दास को उनहर एक सेवक को परमेशर ने किस प्रकार चुना है यह हमें देखने को मिलता है प्रियो बाइवल में और आज जो परमेशर ने हमें कार्य सोपा है कि तुम जाओ सारी सुरुष्टी में जाकर सारे लोगों को सुसमाचार प्रच करवा कर अपना कार्य पूरा कर दिया है प्रियों अपना कार्य करवा कर लिए और आपको भी कार्य करने के लिए कि हम उच्ण में देखते हैं हम भी उसके चुने हुए लोग है युद्नर एची सु समचल हमें देखने को मिलीगा वचर यहां नहीं सुसा मचार इसका अध्य है 15 वचर वहां पर खुद परमेश्वर ने कहा है तुमने मुझे नहीं परन्तु मैंने तुम्हें चुना है यहां पर खुद परमेश्वर हमें कहता है कि तुमने मुझे नहीं परन्तु मैंने तुम्हें चुना है जिस प्रकार मुसा को चुना जिस प्रकार आनेक दास है उनको चुना उसी प्रकार आज प्रभु का वच्छन कहता है कि तुमने मुझे नहीं परन्तु मैंने तुम्हें प्रकार का वचन हमें प्रभू ने दिया है और तुम्हें नीयुक्त किया कि तुम जाकर फल आओ और तुम्हारा फल बना रहे कि तू मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगो वह तुमें दे हमें फल लाने वाला बना है यहाँ पर ओचन कहता है कि तुम जाकर फल लाओ जो वो फल जो की प्रोभु में बना रहे उस प्रकार का फल हमें लाना है हमें फल खाने वाला हमें फल खाने वाले नहीं वरन फल लाने वाले बनना है हम जब देखते हैं उस पती में हवा ने जो आग्या परमेशवर नहीं दी थी उस आग्या को उन्होंने तोड़ा उन्होंने फल खाया वो खुद खाया और अपने पती को भी दिया लेकिन हामें फल खाने वाले नहीं, परन हामें फल लाने वाले बनना है, वो फल जो प्रभू में निरंतर बना रहे, उस प्रकार का फल लाना है हमें। और वचन में कहा गया है, पहला पत्रस इसका अध्रे दो, वचन नौ। पर तुम एक चुना हुआ हुआईश और राजपदाधरी आजबों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निच प्रजा हो। इसलिए कि जिसने तुमें अंधकार में से अपनी अध्भूत ज प्रकार हुआ, यहाँ पर भी परमेश्वर ने कहा है कि तुम एक चुना हुआ वचन हो, परमेश्वर की निच प्रजा हो। परमेश्वर की निच प्रजा हो। सु समाचार प्रचार कर सके प्रियोग। और हमने देखता है कि परमेश्वर में किस प्रकार हुने चुना और किस प्रकार अपने कारे के लिए खड़ा किया और किस प्रकार उनकी और से अपना कारे पूरा करवा कर लिया है। हम जब देखते हैं कि परमेशर ने हर एक को जिस किसी को भी परमेशर में चुना, हर एक को परमेशर ने एक-एक हतियार दिया है, अपना कार्य करने के जिए, हर एक को परमेशर ने एक-एक हतियार दिया है, जब हमने मुसा के बारे में देखा, तो मुसा को परमेशर ने तो नहीं होगा क्योंकि वह परमेश्वर की और उसमें सामर थे था उसलिए अनेक कार्यक जब मुसा जो कार्य किया है अनेक कार्यक मुसा नी किया और उसकार्य में उसको सफलता मिलते गई उस लाठी के द्वारा और यूसुफ के बारे में हमने देखा कि उसे परमेश्वर में ऐसी बुद्धी थी ऐसी बुद्धी थी कि वो कठीन से कठीन सवपनों का अर्थ वो बताता था जब उसको खुद को सवपन गिरा उसके भाईभों को बताता था, तो उसके भाईभों उसे तुछë माने, ये क्या बता रहा है ऐसा बढूँद। लेकिन जब उसका स्वपन पूरा होता है, तब उसके आके खुल जाते है प्रियों। इस प्रकार का वर्दान, इस प्रकार का सामहर्थ परमेश और ने यहुशु को दिया था उसी प्रकार हम देखते हैं यहुशु को यहुशु को परमेश और ने अपने वचनों का सामहर्थ दिया था उसे कहा कि तेरे यहां वेवस्ता कि कुस्तफ तेरे चित्त से कभी उतरने न पाए इसी में ध्यान दिया कर आइसा करने से ही तो हर एक काम में सफलता पाएगा और उसने ऐसा ही किया इसी किये वो आगे जाकर हर एक काम में सफलता पाते गया गया और जिस प्रकार हमने वेखती था उसके पास एक गोपन थी अब आपन किसी एक बच्चों को बोली गोपन से तू मार बोले तो उससे कुछ होगा क्या नहीं होगा वो बर्मेश्वर से दिया हुआ था और बर्मेश्वर का सामर्त उसमें था इसलिए दावुद में उस गोलियाग को मार गिराया है इस प्रकार का हतियार पर्मेश्वर ने उन हर एक को दिया कि उसके द्वारा हर एक वो दाव, हर एक वो सेवर अपने कार्य में सफलता पाते गए है प्रियो परमेशर ने हमें दिया है कि सारे शुष्टि में जाकर सारे सुरुष्टि के लोगों को सुसमचार प्रचार करो आज हमारे पास पुन सा हतियार है वो अभी हमें वचनों में से देखने को मिलेगा हम देखेंगे वचन इफिसियों के पत्री इसका अध्य है 16 वच्छन 13 वहाँ पर ऐसा कहा गया है इसलिए परमेशर के सारे हतियार बान लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको और सब कुछ पूरा करके स्तीर रह सको जिस प्रकार बाइबल में हमने देखा है आप तक परमेशर ने उनहार एक वेक्टी को चुना अपना कारे करने के लिए उन्हें अपने सामर से भरा और उन्हें एक हतियार दिया उसी प्रकार आज परमेश्वर मुझे और आपको भी चुना है और कहा है कि तुमने मुझे नहीं परंतु मैं ने तुमें चुना है इस प्रकार परमेशर ने हमें चुना और ये कार्या हमें दिया है कि सारे सुरुष्टी में जाकर सारे सुरुष्टी में जाकर सारे लोगों को सुसमाचार प्रचार करो और बहुत सारा पल लाओ जो कि पल वो बना रहे इस प्रकार का परमेशर ने आज हमें और आपको भी दिया है और वो जो हतियार परमेशर ने हमें दिया है हम आगे वच्छन में देखेंगे उसी अध्याई इकिस्यों की पत्री इसका अध्य है उच्छे और चोदा से लेकर सत्रा तक हम देखी देखिए इसलिए नच्छे से अपने कमर कख कर और धार्मीता की धीलब पहिंग कर और पाओ में मेल के सुसाबाचार की तैयारी के दूसे पहिंग कर और इस सबके साथ विच्वास की धार लेंकर प्री रहो जिसने तुम उस दुष्ट के सब रहते हुए पीरों को उजार को और उत्धार को और आत्मा की सल्वार जो पर्मेशर का बचन है ले लो अज कौन सा हती आ रहे हमारे पास पुछन है जिस प्रकार पर्मेशर ने यहुश को कहा था कि वेवस्ता की यह उस तक तेरे चित्त से कभी उतरने न पाए इसी में दिन रात ध्यान दिये रहना ऐसा करने से ही तुँ हर एक कामे सफल तपाएगा आज जो कार्य पर्मेशर ने हमें सोपा है कि सारी सुरुष्टी में जाकर सारे लोगों को सुसमाचार प्रचार करो और वो कार्य करने के लिए पर्मेशर ने हमें चुना पर्मेशर ने अपने सामर से हमें भरा और पर्मेशर ने हमें भी हतियार दिया जो हतियार हमने आज देखा है कि उन हर एक दासों को परमेश्वर ने दिया ता वही हतियार परमेश्वर आज मुझे और आपको भी देता है इसी वच्छन के द्वारा हमें प्रभु का कार्य करना है और प्रभु का कार्य करने के लिए हमें आगे बढ़ना है प्रभु ने जो कार्य दिया है वो क कार्या हमें करना है हमें पीछे नहीं हटना है जिस प्रकार योन्हा को कहा गया था पहली बार तो वो पीछे हट गया लेकिन पर्मेशर ने उसे छोड़ा क्या नहीं छोड़ा फिर भी पर्मेशर उसे ले के आता है और उसकी और से पर्मेशर ने अपना कार्य पूरा करवा कर उसके कार्य के लिए खड़ कोज़ते हैं करना दाने के लिए खड़ती नहीं पते오 तब तक परमेशर हमें उस सामर से नहीं बहरे गा परिफू से, जब वह किसी को चुनता है तो उसकी और से अपना कार्य पूरा कर वा कर ले railway rating लेता है प्रमेशर ने मुझे और आपको भी छुन लिया है परंतु तुमने मुझे नहीं परंतु मैं ने तुम्हें चुना है क्योंकि स्रुष्टी में जाकर सारे लोगों को सु समाचार प्रचार करो उसका प्रचार हमें करना है प्रोष्यूं जाकर उसका हमें प्रचार करना है हम feder difन कुछ नहीं कर सकते चाहे वह छोटा काम हो बड़ा काम हो पर्मेशर का चाहे कॉनता भी काम हो हम le的人 के सिवा मपर के सिवा हम कुछ भी नहीं है अए ऑगो मसी का सामरत है अदर है तब ली जाकर हमें इस वचन का प्रचार हर एक जगा जाकर कर सकते हैं सारी स्रुष्चि में जाकर परमेश्वर्का प्रचार करना आसान बात नहीं एब बहुत कठीन बात है अब हमें देखा हमें बहुत से बाते सुने को मिलता है कि वहाँ पर उस सेवक को मारा गया इस सेवक को मारा गया बहुत कठीन बात है प्रभु का वच्छन प्रचार करना साधरन बात नहीं है फ्रियो लेकिन जब प्रभु चुनता है तो उन कठीनाईयों में से भी परमेश् कर पाएंगे प्रियो इसलिए परमेशर ने हमें चुन लिया है इसलिए परमेशर ने कहा है तुमने मुझे नहीं परंतु मैंने तुमें चुना है हमने परमेशर को नहीं चुना परमेशर नहीं हमें चुना है उन्होंने हमें चुना है इसलिए आज हम उसके नाम में सभी एक फर्मेशर ने हमने देना चाहता है और यह थियार जो फर्मेशर वहमें दीया है इसके द्वारा रखेया कार्य wok destyn McLegang करहता है जो करेयो को आगे बढ़ना है मसी के बिना कुछ भी नहीं है मशी बिना जीना बेकार है वही मेरे जीवन और अधार है मसी के बिना कुछ भी नहीं है प्रियो उसका कार्य हमें करना है हमें आगे पढ़ ना है तब हि परमेशार हमें उसके सामर्ज से भरेगा उसके पवित्र आत्मा से भरेगा और जिस प्रकार आज परमेश्वर तुम्हें और हमें भी चुनता है और उसके सामर्थ से भरता है प्रभु जी आज प्रभु जो वचन आपने हमें दिया है प्रभु उस वचन को प्रभु पूरा करने के लिए प्रभु आप हमें सामर्थ दीजिए प्रभु आप हमें अगवाई कीजिए प परमेश्वर आज यहां पर बर्टे हुए हर एक वेक्ति को प्रोभु वो सामर्थ दिजे प्रोभु जो कि आप अपने दास को दिया है प्रोभु उस सामर्थ के द्वारा प्रोभु हम आपके कार्यों को पूरा कर सके प्रभू, इसलिए आप हमें आपके सामर से भरिये प्रभू, ए छोटी सी इन के हमारे प्रभू, हमारे प्रिया प्रभी इश्यमसी के नाम में मांगते हो, सुनिये और ग्रहन की जिये मेरे पिता, आमें